नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी को कोई दिक्कत हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना, मैं जरूर जो है आपको अभी के अभी साइमल्टेनियसली बताऊंगा। तो ठीक है मोहम्मद, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> A box of mass 20 KG, laws of motion का क्वेश्चन है और मैंने अच्छे अच्छे क्वेश्चन डाले हैं, अच्छा क्वेश्चन है, आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट भी नहीं डाले हैं। मैंने कोशिश की है कि मैं Aakash और एलन की तरह उल्टे सीधे क्वेश्चन ना डालूं, बिल्कुल वही क्वेश्चन डालूं जो आते हैं और आ सकते हैं, बिल्कुल टिपिकल वही क्वेश्चन जो NEET में प्रोबेबल हैं, एक्सपेक्टेड हैं। A box of mass 20 kg is placed over a truck. If coefficient of friction between box and surface of the truck is 0.2, then the maximum acceleration of the truck for which block remains at rest over the truck. ये क्वेश्चन है, मैं दोबारा रीड कर देता हूं और दोबारा रीड करने के साथ साथ फिगर भी बनाता जाऊंगा। Physics में क्वेश्चन करने का एक जनरल फंडा होता है, हमेशा गांठ बांध के रख लो। Physics में जब भी कोई क्वेश्चन रीड किया करो तो डेटा को समराइज करके लिखना है। कहां लिखोगे? तो फिगर बना के। सबसे पहला काम एक गंदा सा फिगर बना लो जल्दी जल्दी से, क्योंकि इतना तो NEET में टाइम होता नहीं कि तुम बढ़िया सा फिगर बनाओ, ट्रक है तो ट्रक के इंजन और पहिए बनाने लगो। एक गंदा सा रफ फिगर बना लो जिसमें all the data, all the numerical values can be placed, और फोर्सेस हैं तो उनका डायग्राम, फ्री बॉडी डायग्राम बना लो। Diagram is half of the question. If you draw a diagram indicating all the givens and all the unknowns, which is the unknown, अगर आप उनको ड्रॉ करके फिगर में प्रॉपर्ली दिखा दो तो half of your job is done, half of your question is done. यही सबसे मेन चीज होती है Physics में, और मैं अभी ये करने जा रहा हूँ, क्वेश्चन भी रीड करूंगा और साथ ही साथ इसका फिगर भी बनाता जाऊंगा। चलो करते हैं। एक बॉक्स है मास 20 केजी का, ये रहा बॉक्स है मास 20 केजी का, is placed over truck, ये रहा ट्रक। ट्रक दिखाने के लिए पहिए तो दिखाई दूं भैया। Coefficient of friction between box and surface of truck, ये रहा बॉक्स, ये ट्रक की सरफेस। Friction कैसे दिखाएं भाई? ये देखो Friction दिखा दिया मैंने, सरफेस में Friction दिखा दिया। कितना म्यू है? 0.2। तो बताना है मैक्सिमम एक्सेलरेशन ट्रक का जिसे ब्लॉक उसके ऊपर रेस्ट पे रहे। तो इससे अगल बगल की कॉन्सेप्ट भी करेंगे। ट्रक का एक्सेलरेशन बताना है, ठीक, ट्रक का एक्सेलरेशन बताना है। ये फिगर बन गया हमारा पूरा, आधा काम हो गया। अब आते हैं कॉन्सेप्ट वाली आधी काम। ये ट्रक है, ट्रक जब चलेगा तो ट्रक के ऊपर जो ब्लॉक है वो कोई बंधा तो है नहीं, चिपका तो है नहीं। तो जब ट्रक चलेगा तो ब्लॉक को उसके साथ चलना है, तो ट्रक के साथ ब्लॉक क्यों चलेगा? पहला तो क्वेश्चन यही है। बट ट्रक चल गया, ब्लॉक के तो कोई इंजन लगा नहीं है, ट्रक तो इंजन से चल रहा है, तो ब्लॉक को कौन चला रहा है? सबसे बड़ा बड़ा क्वेश्चन तो यही, ब्लॉक को कौन चला रहा है? तो देखो ट्रक की जो अपर सरफेस है जिसके ऊपर ब्लॉक रखा है, ये ट्रक की अपर सरफेस जिसके ऊपर ब्लॉक रखा है, जब ट्रक चलेगा तो ट्रक की सरफेस और ब्लॉक के बीच में रिलेटिव मोशन होने लगेगा। मान लो ट्रक की अपर सरफेस या ब्लॉक की लोअर सरफेस स्मूथ होती तो ब्लॉक वहीं रह जाता, ट्रक आगे बढ़ जाता।
बताओ, अपने कार की जो अपर सरफेस होती है उसमें तुम एक बैग रख दो, चारों तरफ से कोई बाउंड्री वाउंड्री ना बनाई हो तो कार तुम आगे बढ़ा दोगे, वो जो बैग होगा तुम्हारा जो लगेज होगा वो तो पीछे गिर जाएगा क्योंकि उसके साथ नहीं चल पाया, Friction नहीं है वहां पे, स्मूथ सरफेस है। तो ट्रक के साथ ब्लॉक चला ही क्यों? पहला क्वेश्चन तो यही है। ट्रक और ब्लॉक के बीच में Friction होना मस्ट है। अगर Friction ना हो तो इनके बीच में स्लिपिंग हो जाएगी। To prevent the slipping between truck and block, friction must be there and friction must be sufficient. इतना होना चाहिए Friction कि ब्लॉक को अपने साथ ले जाए। Friction Motion को अपोज नहीं करता, Friction अपोज करता है रिलेटिव Motion, स्लिपिंग, स्लिपिंग को प्रिवेंट करता है। अगर Friction ना हो तो पक्की बात है ट्रक आगे बढ़ जाएगा, ब्लॉक उसके रिस्पेक्ट में पीछे स्लिप कर जाएगा। तो स्लिपिंग की टेंडेंसी है रिलेटिवली पीछे, तो Friction ब्लॉक पे किधर लगेगा? आगे। तो बताओ, मेरा पहला क्वेश्चन मैंने क्या रेज किया था कि ब्लॉक को आगे ले कौन जा रहा है? ट्रक तो चल रहा है इंजन से, ब्लॉक को कौन ले जा रहा है? ब्लॉक को आगे Friction ले जा रहा है। ट्रक की और ब्लॉक की सरफेस के बीच का Friction ही है जो ब्लॉक को आगे ले जा रहा है। तब बोलोगे कौन सा Friction? Kinetic friction, static friction, दो ही टाइप का होता है Friction। रोलिंग Friction मत बोलना, थप्पड़ मारूंगा। <laughs> काइनेटिक Friction, Static Friction, अभी तक कोई दिक्कत किसी को नहीं? काइनेटिक Friction, Static Friction, कौन सा Friction ट्रक और ब्लॉक के बीच में बताओ भैया। तो देखो क्या फंडा होता है, अगर स्लिपिंग हो रही हो दो सरफेस के बीच में तो काइनेटिक Friction लगता है म्यू के एन। अगर स्लिपिंग ना हो रही हो तो Static Friction लगता है, रिलेटिव Motion ना हो रहा हो तो Static Friction लगता है। म्यू एस एन मत बोल देना, Static Friction एक सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स है और वो जीरो से म्यू एस एन के बीच में कुछ भी लग सकता है। फिर से बोल रहा हूं, Static Friction एक सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स है, वो जीरो से म्यू एस एन के बीच में कुछ भी लग सकता है। Static Friction एक सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स है, वो जीरो से म्यू एस एन के बीच में कुछ भी लग सकता है। तो मैं ब्लॉक का एफबीडी बनाने जा रहा हूं। ये रहा ब्लॉक का एफबीडी। ब्लॉक का 20 केजी मास था, एमजी दिखा देता हूं यार, नॉर्मल रिएक्शन दिखा देता हूं ट्रक की सरफेस से एन, Friction स्टैटिक को एफएस दिखा देता हूं, सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स है तो म्यू एस एन अभी नहीं दिखाऊंगा, एफएस दिखाऊंगा। अब ब्लॉक पे देखो एन और एमजी तो बैलेंस है, तो N is equal to MG. Block ऐसे वर्टिकल तो उड़ नहीं रहा है, ट्रक के साथ जा रहा है ना हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल तो नहीं उड़ रहा है ना हवा में, तो हटा दिया मैंने, एन और एमजी कर दिया, बैलेंस कर दिया। एफएस तो देखो अगर ट्रक और ब्लॉक एक साथ चल रहे हैं, लिखा है कि block remains at rest over truck, तो ब्लॉक ट्रक के ऊपर रेस्ट में है, लेकिन ये तो ना बोला ब्लॉक रेस्ट में है, ट्रक के ऊपर रेस्ट में मतलब ये ट्रक चला जा रहा है तो ब्लॉक भी उसके साथ चला जा रहा है। आजकल देखो ट्रकों पे भर भर के लोग जो है लेबरर्स वगैरह जा रहे हैं, तो वो लेबरर्स जो है वो खड़े हैं ऐसे ट्रक पे, तो वो ट्रक के रेस्पेक्ट में रेस्ट में है, बट ट्रक के साथ तो चाह रहे हैं ना। ग्राउंड के फ्रेम में देखोगे तो जिस एक्सेलरेशन से ट्रक चल रहा है उसी एक्सेलरेशन से ट्रक पे रखा हुआ कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है, तो ब्लॉक भी उसी एक्सेलरेशन से चल रहे हैं, तो ब्लॉक का भी एक्सेलरेशन कितना ए, वही ट्रक का एक्सेलरेशन है ये।
अब क्या बनेगी equation? N is equal to M G. ये एक्सेलरेशन ब्लॉक को दिया किसने? Friction ने दिया। कौन सा friction? Kinetic, static? Static friction. क्या लिखे equation? Net force is equal to M A से F S is equal to M A. ये लिखी मैंने ब्लॉक के लिए एक्सेलरेशन की इक्वेशन, ब्लॉक के लिए फोर्स इक्वेशन बोल सकते हैं। Friction ही एक्सेलरेशन दे रहा है, Friction ही चला रहा है ब्लॉक को ट्रक के ऊपर। F S is equal to M A. अब एक काम करते हैं कि लिखा है कि मैक्सिमम एक्सेलरेशन बताओ, क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ो। क्वेश्चन की लैंग्वेज ये है भैया, what is the maximum acceleration of the truck? What is the maximum acceleration of the truck? अब ये बताओ ट्रक के एक्सेलरेशन बढ़ाने से होगा क्या? If truck speeds up, truck अगर अपना एक्सेलरेशन बढ़ाएगी तो ए बढ़ेगा, अगर ट्रक का एक्सेलरेशन बढ़ेगा तो एफ एस बढ़ेगा, Friction बढ़ेगा। बढ़ने दो भाई Friction, ट्रक की सरफेस और Friction लगाएगी, बट ट्रक की सरफेस इन्फिनाइट तक थोड़ी ना Friction फोर्स लगा सकती है, उसकी भी एक लिमिट है। Every surface has a limit, वो लिमिट कहलाती है limiting friction. ये limiting friction mu S N होता है। Mu S N static friction की मैक्सिमम वैल्यू है, फिक्स वैल्यू नहीं Static friction की। Static friction तो जीरो से म्यू एस एन कुछ भी हो सकता है। ट्रक के मैक्सिमम एक्सेलरेशन के लिए, ब्लॉक के मैक्सिमम एक्सेलरेशन के लिए इस Friction को मैक्सिमम होना पड़ेगा, इस Friction को मैक्सिमम होना पड़ेगा। और इस Friction को मैक्सिमम होने के लिए इस Friction की maximum value mu S N, N कितना, M G is equal to M A, mu S M G is equal to M A. M से एम कट गया तो maximum acceleration mu S G आ गया। Mu S G, mu S की वैल्यू है पॉइंट टू, जी की वैल्यू टेन मान लेते हैं, म्यू एस की वैल्यू पॉइंट टू दे रखी है तो पॉइंट टू इंटू टेन ये हो गया two, two metre per second square, two metre per second square. चार ऑप्शन है two three four five, correct answer क्या होगा बोलो? करेक्ट आंसर क्या होगा? जितने लोग भी लाइन में हो बताओ। मोहम्मद हुसैन, अर्पित राय, रिया दीक्षित, चलो कोई नहीं मैं ही बता देता हूं कितना होगा ये mu S G, point two into ten, two metre per second square. तो हमारा ये क्वेश्चन भी हो गया laws of motion का, Friction का एक बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था Static friction के सेल्फ एडजस्टिंग नेचर पे, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है NEET के लिए, इस बार वाले NEET के लिए।